वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दें ताकि हमारी न्यू लेटेस्ट वाली।
hello doston, Aaj इस video में हम बात करेंगे एक Android mobile में आप दो WhatsApp kaise chala sakte hain। अगर आपके पास डबल सिम का mobile phone है, आप चाहते हो दोनों सिमों से एक ही mobile में अलग-अलग WhatsApp को यूज करना, तो आप ये कैसे कर सकते हो। वैसे तो ये फ्यूचर आपको हर कंपनी के mobile में देखने के लिए मिलेगा। अगर आपके mobile में ये नहीं है, आपको नहीं मिल रहा है, तो फिर भी आप ये कैसे कर सकते हैं। तो बने रहिए हमारे साथ वीडियो में। वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों आइए चलते हैं और जान लेते हैं कि कैसे आप ये कर सकते हैं। आपको अपने mobile phone पे आना है, फिर आपको अपने mobile की सेटिंग को ओपन कर लेना है। सेटिंग को ओपन करने के बाद आपको इस तरीके से दिखाई देगा। फिर आपको इसको स्क्रॉल करते हुए आना है। यहाँ पे आपको ऐप्स का एक ऑप्शन मिलेगा। अब आपको हर कंपनी के mobile में ही अलग देखने के लिए मिलेगा, जैसे कि ऐप मैनेजर, ऐप मैनेजमेंट, तो इस तरीके से ऐप से ही रिलेटेड आपको ये मिलेगा। तो आपको ऐप्स को ही यहाँ पे देख लेना है। अगर आपको यहाँ पे नहीं मिल रहा है तो आप यहाँ पे ऐप्स लिख के सर्च भी कर सकते हो, ऐप मैनेजर ऐप्स लिख के सर्च कर, इस तरीके से आपको ये मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे ऐप्स वाले पे हम जैसे ही क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आपको सर्च करके भी आप इस पे आ सकते हो। तो फिर आपको जैसे ही सेकंड पेज यहाँ पे खुलेगा तो आपको यहाँ पे फिर जो अब दिखेगा, तो यहाँ पे मेरे mobile जो Redmi यानी MI का mobile है उसमें ड्यूल ऐप्स के नाम से होगा, और आपका अलग किसी अन्य कंपनी का mobile है Oppo realme M I, Oppo realme Vivo, तो यहाँ पे आपको ऐप क्लोनर के नाम से देखने के लिए मिलेगा, ऐप क्लोनर, ड्यूल ऐप, तो इस तरीके से आपको ये देखने के लिए मिलेगा। आपको इसको फाइंड आउट कर लेना है। फिर मैं अब जैसे ही मुझे ड्यूल ऐप पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मैं जिन जिन ऐप को ड्यूल कर सकता हूँ वो सारा मुझे यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। तो मैं WhatsApp को अभी के लिए करना चाहता हूँ। वैसे तो आप यहाँ पे Instagram, फेसबुक, मल्टीपल अकाउंट को यूज़ कर सकते हैं। तो WhatsApp को मुझे यूज़ करना है तो मैं इसको डेफिनेटली ड्यूल ऐप पे क्लिक कर देता हूँ। तो इस तरीके से अब ये हमारा बिना किसी एप्लीकेशन को इंस्टॉल किए हुए भी हम यहाँ पे इस तरीके से WhatsApp को डबल कर सकते हैं। अब जैसे कि देखेंगे तो यहाँ पे देखो ये मेरा फर्स्ट WhatsApp है और ये मेरा सेकंड WhatsApp है, तो मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो अब मुझे डेफिनेटली इस पर क्लिक कर देना है और ये जैसा ही मेरा पहला WhatsApp इस तरीके से आ जाएगा। अब मेरे पास अगर दो, दो एक mobile में दो सिम हैं तो मैं उस दूसरी वाले सिम से इसको एग्री एंड कंटिन्यू करके वो mobile नंबर डाल के इसको भी इसी तरीके से यूज कर सकता हूं जैसे कि मैं पहले WhatsApp को यूज कर रहा, कर रहा था। इस तरीके से मैं एक mobile में दो WhatsApp को यूज कर सकता हूं आसानी से। अब अगर आपके mobile में ये ऑप्शन नहीं है, आपको ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है, आपको नहीं कर पा रहे हो, तो आपको सिंपल से बैक जाना है और अपने mobile के गूगल प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे एक एप्लीकेशन सर्च कर देनी है, पार्लर ऐप, ड्यूल ऐप। इस तरीके से आप यहाँ पे ड्यूल ऐप भी लिख सकते हो, पार्लर स्पेस भी लिख सकते हो। तो यहाँ पे लिख के आपको सर्च कर देना। जैसे ही आपको पहली वेबसाइट आई, पहली वेब एप्लीकेशन आएगी तो आपको इसको देख लेना है।
और यहाँ पे आपको यहाँ पे इसके 4.4 की रेटिंग है और एक करोड़ से ज़्यादा लोगों ने इसको डाउनलोड किया हुआ है। आप इसकी चाहे तो रेटिंग भी पढ़ सकते हैं और यहाँ पे आपको बहुत सी ऐप्स मिल जाएंगी, आप अपने हिसाब से डाउनलोड कर लेना है। तो जैसे मैं इसको ओपन कर देता हूँ तो यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत ऐड देखने के लिए मिलेंगी, तो आप इसको एडजस्ट कर सकते हैं। फिर आपको अब जिस भी किसी भी एप्लीकेशन को आपको ड्यूल बनाना है, उसका क्लोन बनाना है, तो डुप्लीकेट बनाना है, तो या तो अगर यहाँ पे वो आपको दिखाई दे रही है तो ठीक, अगर नहीं दिखाई दे रही है तो आपको प्लस ऐड में जाने जाना है और जो भी एप्लीकेशन आपके mobile में जिस भी किसी का आप क्लोन या डुप्लीकेट बनाना चाहते हो उसको पार्टिकुलर सेलेक्ट कर लेना, ऐड कर लेना है। तो जैसे ही आप इसको ऐड करोगे तो आप उसको जैसे क्लिक करोगे तो इस तरीके से ये इसका प्रोसेस हो जाएगा। और यहाँ पे दोस्तों देखो इस तरीके से एग्री कंटिन्यू करके आप यहाँ पे वो एप्लीकेशन जिसका आप क्लोन बनाना चाहते हो इस तरीके से आप WhatsApp को यूज कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इसमें आपको करना होगा क्या होगा, आपको उसी एप्लीकेशन जैसे कि ये पार्लर स्पेस है, इसी एप्लीकेशन में आप जाके WhatsApp को यूज कर सकते हो। अगर आपके mobile में ये ऑप्शन नहीं है तो आपको इसके लिए ये एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। अगर गूगल प्ले स्टोर पे है तो ये सेफ़ है, आप इसको यूज कर सकते हैं।